येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयं। मुनित्रयं नमस्कृत्य तदुक्तिः परिभाव्य च वैयाकरणसिद्धान्तकौमुदीयं विरच्यते। कारक प्रकरण का आज पंद्रहवां पाठ है, संप्रदान कारक। इसके विषय में आज से पढ़ना शुरू करेंगे। संप्रदान कारक के प्रकरण में कुल मिलाकर दस सूत्र है। कर्मणा यमभिप्रैति स संप्रदानम रुच्यर्थानां प्रीयमाणः श्लाघहुं स्थाशपां ज्ञीप्स्यमानः धारेरुत्तमर्णः स्पृहेरीप्सितः कृधद्रुहेर्षासूयार्थानां यम प्रतिकोपः। ये सारे सूत्र एक के बाद एक क्रम से हैं। इसके बाद वाला क्रुधद्रुहरूपसुष्टयोः कर्म, ये कर्म संज्ञा का सूत्र हम छोड़ देंगे। उसके बाद फिर से संप्रदान कारक जारी रहता है। राधीक्षोर्यस्य विप्रश्नः प्रत्यांभ्यां श्रुवः पूर्वस्य कर्ता और अनुप्रतिगृणश्च। यहां संप्रदानम ये प्रकरण खत्म हो जाता है, लेकिन अभी दो सूत्रों के बाद करण कारक के प्रकरण में विकल्प से फिर से एक बार संप्रदान का विधान हो रहा है, परिक्रयणे संप्रदानम अन्यतरस्याम। तो ये दस सूत्र संप्रदान कारक के हो गए। इनका हम हर एक पाठ में एक सूत्र इस क्रम से अध्ययन करेंगे। लेकिन सबसे पहले किसी भी सूत्र को देखने से पूर्व संप्रदान इस शब्द को देख लेते हैं। सम उपसर्ग के साथ, प्र उपसर्ग के साथ, दा इस धातु से ल्युट प्रत्यय करके संप्रदान ये शब्द बनता है। संप्रददाति मतलब कि अच्छी तरह से देता है। अच्छी तरह से का मतलब क्या है? वापस लेने के हेतु को मन में ना रखते हुए, यानी कि दान स्वरूप देता है। इस संप्रदान शब्द का अर्थ मुग्धबोध व्याकरण के टीकाकार दुर्गादास इस तरह से समझाते हैं। संप्रदानम तथैव स्यात् पूजानुग्रह काम्यया दीयमानेन संयोगात् स्वामित्वं लभ्यते यदि।
जिस क्रिया में वस्तु पर से खुद का हक छोड़कर किसी और को उस वस्तु का दान दिया जाता है, जिससे उस वस्तु को लेने वाला उस वस्तु का स्वामी बन जाए। दीयमानेन संयोगात् स्वामित्वं लभ्यते यदि, तब ऐसी क्रिया को संप्रदान बोलते हैं। इस तरह से संप्रदान इस शब्द का दान क्रिया के साथ बहुत ही घनिष्ठ संबंध है और इसी संप्रदान शब्द का पाणिनि महर्षि ने यहाँ कारक की संज्ञा के रूप में प्रयोग किया है। अब वैसे तो यहाँ बात यह है कि इस संप्रदान कारक के प्रकरण में पाणिनि महर्षि ने जो दस अलग-अलग सूत्र बनाए हैं, उनमें से सिर्फ पहला सूत्र दान क्रिया के संदर्भ में है। बाकी के नौ सूत्रों का दान क्रिया से कोई संबंध नहीं, लेकिन पहले सूत्र में दान क्रिया है और उसी से संप्रदान कारक शुरू हो रहा है, इसलिए शायद इस कारक का नाम पाणिनि महर्षि ने संप्रदान कारक ये रखा होगा। चलो इस प्रकरण के पहले सूत्र पर थोड़ा गौर करते हैं। कर्मणा यम अभिप्रैति स संप्रदानम। सूत्र में कुल मिलाकर पांच पद है। कर्मणा, ये कर्मन शब्द का तृतीया एक वचन हो गया। कर्मन यानी कि कर्म पद, किस क्रिया का कर्म पद? तो सूत्र में यहां स्पष्ट रूप से कुछ भी कहा नहीं गया, लेकिन व्याख्यानों से हमें पता चलता है कि दान क्रिया के कर्मपद की बात हो रही है। काशिकाकार बोलते हैं अन्वर्थ संज्ञा विद्यानात् ददाति कर्मणः इति विज्ञायते। काशिकाकार ने यहां अन्वर्थ संज्ञा इस शब्द का प्रयोग किया है। संप्रदान इस शब्द में ही दान क्रिया छिपी है, तो संप्रदान इस शब्द के अर्थ को लेकर उसी अर्थ को संप्रदान कारक के संदर्भ में भी प्रयुक्त करके दान क्रिया का कर्म, यह बात यहां स्पष्ट हो जाती है। यह सब काशिकाकार का कहना है। सिद्धांत कौमुदीकार ने तो अन्वर्थ संज्ञा वगैरह कुछ भी ना कह के सीधा ही दानस्य कर्मणा यह निर्देश ही कर दिया है। अब जब दान क्रिया की बात आती है तो वहां तीन चीजें उपस्थित हो जाती है, दान देने वाला, दान लेने वाला और दान दी जा रही वस्तु।
इनमें से दान देने वाला दान क्रिया का कर्ता कहलाएगा। जो वस्तु दान में दी जा रही है उसकी कर्तुरीप्सिततमं कर्म इस सूत्र से कर्म संज्ञा हो जाएगी और यही कर्म संज्ञक पदार्थ इस सूत्र में कर्मणा इस तृतीयांत शब्द से भी निर्दिष्ट होता है। बचा तीसरा, जो दान ले रहा है वो उस पदार्थ की दान क्रिया के संदर्भ में संप्रदान संज्ञा करने के लिए इस सूत्र का निर्माण पाणिनि महर्षि ने किया है। और ये संप्रदान संज्ञा आचार्य ने किस तरह से यहाँ बताई है? तो कर्मणा यम अभिप्रैति। अभिप्रैति मतलब कि संबंध जोड़ता है। न्यासकार स्पष्ट करते हैं, अभिप्रैति इति अभिसंबध्नाति इत्यर्थः। अभि और प्र इन दो उपसर्गों के साथ इण इस धातु के लट लकार का प्रथम पुरुष का एक वचन है अभिप्रैति। इस अभिप्रैति यानी कि संबंध जोड़ने की क्रिया का कर्ता वही है जो दान क्रिया का भी करता है, और ये कर्ता अपनी दान क्रिया के कर्म पद से जिसका संबंध जोड़ना चाहता है उसकी संप्रदान संज्ञा होती है। जैसे कि अगर कोई देवदत्त किसी यज्ञदत्त को दान स्वरूप कुछ चीज जैसे कि गाय दे रहा है, तो यहाँ देवदत्त यज्ञदत्त का गाय से संबंध जोड़ रहा है ऐसा हम बोलेंगे, और फिर यज्ञदत्त की संप्रदान संज्ञा हो जाएगी। दानस्य कर्ता दानस्य कर्मपदेन यम अभिप्रैति मतलब कि यम संबद्धुम इच्छति सः इत्युक्ते दानस्य ग्राहकः दानक्रियायाः संप्रदान संज्ञः भवति। आसान भाषा में कर्ता जिसको दान देता है उसकी संप्रदान संज्ञा होती है। सिद्धांत कौमुदीकार यही बोलते हैं, दानस्य कर्मणा यम अभिप्रैति सः संप्रदान संज्ञः स्यात्। संप्रदान संज्ञा होने पर चतुर्थी संप्रदाने इस सूत्र से चतुर्थी का प्रयोग हो जाएगा और देवदत्तः यज्ञदत्ताय गां ददाति ये वाक्य बच जाएगा।
अब यहाँ एक छोटी सी बात याद रखनी है। यहाँ दो क्रियाएँ हैं, एक तो ददाती यानी कि दान क्रिया और दूसरी है अभिप्रैति यानी कि संबंध जोड़ने की क्रिया। इन दोनों क्रियाओं के अलग-अलग कारक कौन-कौन से हैं ये देख लेते हैं। देवदत्तः यज्ञदत्ताय गां ददाति, इस उदाहरण में दान क्रिया का कर्ता हो गया देवदत्त, दान क्रिया का कर्म हो गई गाय और दान क्रिया का संप्रदान हो गया यज्ञदत्त। ये सब हो गया दान क्रिया के विषय में। अभिप्रैति इस क्रिया के विषय में भी कर्ता हो गया देवदत्त, लेकिन इस क्रिया का यज्ञदत्त ये कर्म है, क्योंकि अभिप्रैति इस क्रिया में वो कर्ते का ईप्सिततम है, कर्ता उससे संबंध जोड़ना चाहता है, इसलिए कर्तुरीप्सिततमं कर्म इस सूत्र से उसकी कर्म संज्ञा हो जाती है। और गाय ये यहाँ करण संज्ञक हो गई, क्योंकि देवदत्त गाय के माध्यम से कर्म का संबंध जोड़ना चाहता है, यानी कि देवदत्त के लिए यहाँ गाय ये संबंध जोड़ने का साधकतम है, तो फिर साधकतमम करणम इस सूत्र से यहाँ कर्ण संज्ञा हो गई। इसका क्या मतलब हो गया कि दान का जो कर्म यानी कि गाय, वो अभिप्राय क्रिया का करण है। यही बात काशिकाकार सबसे पहले बोलते हैं, कर्मणा करणभूतेन कर्ता यम अभिप्रैति। दान क्रिया के कर्म को करण मानकर जिस कर्ता उसका संबंध जोड़ना चाहता है, कर्मणा करणभूतेन कर्ता यम अभिप्रैति, यानी कि अभिप्राय इस क्रिया का जो कर्म वो दान क्रिया का संप्रदान हो गया। न्यासकार इसे और अच्छी तरह से खुलकर स्पष्ट करते हैं। ननु च कथम कर्म करणम भवति क्रियाभेद संबंधात। एक ही क्रिया में कर्म का करण में परिवर्तन नहीं हो रहा, यहाँ दो अलग-अलग क्रिया है और उनका परस्पर में संबंध है, क्रिया भेद संबंधात। कौन सी दो क्रियाएँ? दान क्रिया और अभिप्राय क्रिया। और किस तरह का संबंध है? ददाति क्रियया आप्तुम इष्टत्वात् तस्याः कर्मत्वम्, अभिप्रायण क्रियाँ प्रति तस्य साधकतमत्वात् करणम्।
ददाति क्रिया का जो कर्म वही अभिप्राय क्रिया का करण है और इस करण का जिससे संबंध जोड़ा जा रहा है वह ददाति क्रिया का संप्रदान है। यही काशिकाकार स्पष्ट करते हैं, कर्मणा करणभूतेन कर्ता यम अभिप्रैति तत्कारकं संप्रदान संज्ञं भवति। और दूसरे ही वाक्य में वो स्पष्ट करते हैं कि यहाँ दान क्रिया की बात चल रही है। अन्वर्थ संज्ञा विज्ञानात् ददाति कर्मणा इति विज्ञायते। विज्ञायते मतलब कि स्पष्ट हो जाता है। अन्वर्थ संज्ञा के बारे में तो अपादान कारक के समय ही मैं पढ़ा चुका हूँ। जिस संज्ञा का भाषा में होने वाला अर्थ ही व्याकरण शास्त्र में भी लिया जाता है वो अन्वर्थ संज्ञा है। संप्रदान ये शब्द सम्यक प्रदीयते इस अर्थ को दर्शाता है, और अगर यह अर्थ पाणिनि महर्षि को यहाँ इष्ट न होता तो इस विशेष संज्ञा को बनाने की कोई जरूरत नहीं थी। इसी का मतलब है कि आचार्य को यही अर्थ इस सूत्र में भी इष्ट था। इसी से यह स्पष्ट होता है कि कर्मणा इस शब्द से दान क्रिया के कर्म पद का निर्देश होता है। आगे काशिकाकार दो उदाहरण भी देते हैं। उपाध्यायाय गाम ददाति, उपाध्याय को गाय भेंट स्वरूप देता है। माणवकाय भिक्षाम ददाति, बच्चे को भिक्षा देता है। वैसे तो काशिकाकार ने यहाँ दो उदाहरण दिए हैं, लेकिन यहाँ मैं तीसरा और एक उदाहरण जोड़ना चाहता हूँ। ईश्वराय पुष्पाणि ददाति, भगवान को फूल चढ़ाता है। यहाँ फिर इस तरह से तीन उदाहरण जो हमने देखे, उपाध्यायाय गाम ददाति, माणवकाय भिक्षाम ददाति और ईश्वराय पुष्पाणि ददाति। इन तीनों ही उदाहरणों में दान क्रिया अवश्य है, लेकिन हर जगह दान क्रिया का स्वरूप कुछ अलग सा है। पहला उदाहरण, उपाध्यायाय गाम ददाति, उपाध्याय को गाय भेंट स्वरूप देता है। यहाँ ये अर्थ छिपा हुआ है कि उपाध्याय ने कुछ पढ़ाने वगैरह का या फिर पूजा पाठ का काम किया है और उसके बदले में कोई देवदत्त उस उपाध्याय को दक्षिणा स्वरूप या फिर भेंट स्वरूप गाय दे रहा है। इस गाय को लेने या ना लेने का स्वातंत्र्य उपाध्याय के पास अवश्य है। अगर उपाध्याय के पास पहले से ही बहुत सी गायें हैं तो शायद वो बोल भी सकता है कि मुझे अभी गाय नहीं चाहिए, उसके बदले में बर्तन वगैरह दे दो या कुछ और। मतलब कि उपाध्याय की अनुमति से यहाँ उनको दान दिया जा रहा है, इस तरह से उपाध्यायाय गाम ददाति इस उदाहरण में संप्रदान का संबंध अनुमति से है। यह संप्रदान का पहला प्रकार हो गया। आगे आया दूसरा उदाहरण, माणवकाय भिक्षाम ददाति। यहां भिक्षा, भीख इस शब्द का प्रयोग हुआ है। तो यहां यह अर्थ छिपा है कि बच्चे ने बार-बार मांगने पर, विनती करने पर उपकार स्वरूप उसको देवदत्त भिक्षा दे देता है। इसका मतलब कि याचक की स्थिति को या फिर उसकी याचना को देखकर देवदत्त उसको भिक्षा देने के लिए प्रेरित हो गया। अब यहां देवदत्त के हाथ में है कि क्या देना है क्या नहीं देना है। वहां बच्चा मुझे यही दो या फिर मुझे यही चाहिए, ये नहीं चाहिए, इस तरह से नहीं बोल सकता। तो यहां संप्रदान का संबंध अनुमति से नहीं है, बल्कि बच्चे की याचना को देखकर देवदत्त यहां प्रवृत्त हो गया, प्रेरित हो गया, इसलिए यहां संप्रदान का संबंध प्रेरणा से है, ऐसा माना जाता है। और तीसरा उदाहरण, देवाय पुष्पाणि ददाति। यहां ना तो भगवान से अनुमति लेकर उनको फूल चढ़ाए जा रहे हैं और ना ही यहां भगवान ने फूलों की याचना की है। तो इस तरह का जो दान वो अनुमति से भी संबंधित नहीं है, वो प्रेरणा से भी संबंधित नहीं है। इस तरह के संप्रदान को अनिराकरण से संबंधित संप्रदान ऐसे बोला जाता है। अनिराकरण मतलब कि दान का अस्वीकार न करना, दान को मांगता भी नहीं है और दिए हुए दान का अस्वीकार भी नहीं करता। इस तरह से संप्रदान तीन प्रकार का हो गया। अनिराकरण जैसे कि देवाय पुष्पाणि ददाति, प्रेरणा जैसे कि माणवकाय भिक्षां ददाति, और अनुमति जैसे कि उपाध्यायाय गाम ददाति। इसी बात को वाक्यपदीयम में भर्तृहरि भी एक कारिका में स्पष्ट करते हैं। अनिराकरणात् कर्तुः त्यागांगं कर्मणेप्सितं प्रेरणा अनुमतिभ्यां च लभते संप्रदानताम्। इस श्लोक का मुख्य विषय है लभते संप्रदानताम। संप्रदान संज्ञक बन जाता है। कौन संप्रदान संज्ञक बन जाता है? कर्तुः त्यागांगम।
त्याग यानी कि दान क्रिया। जैसा कि हमने पहले देखा, इस दान क्रिया के तीन अंग होते हैं। दान करने वाला उसकी कर्तृ संज्ञा हो गई, जिस वस्तु का दान हो रहा है उसकी कर्म संज्ञा हो गई, और जो तीसरा बचा यानी कि जिसे दान दिया जा रहा है, इस बचे हुए पदार्थ का त्यागांग इस शब्द से यहाँ निर्देश किया है। और फिर किस तरह का त्यागांग, तो तीन में से कर्मणा ईप्सितम, जो तीसरे प्रकार का, जो कर्तृसंज्ञक भी नहीं है और कर्म संज्ञक भी नहीं है, ऐसा तीसरे प्रकार का कर्मणा ईप्सितम ऐसा जो त्यागांग है उसकी संप्रदान संज्ञा होती है, ऐसा यहाँ भर्तृहरि ने बोला है। तत्त्यागांगम यत् कर्मणा ईप्सितम संप्रदान संज्ञां लभते। और किसके बल पर? अनिराकरणात् प्रेरणा अनुमतिभ्यांच। अनिराकरण या फिर प्रेरणा या फिर अनुमति, इन तीन में से किसी एक के बल पर कर्म द्वारा ईप्सित ऐसा जो त्यागांग है उसकी संप्रदान संज्ञा होती है। इसलिए अब पूरी कारिका का अन्वय हो गया। कर्तुः तत्त्यागांगं यत् कर्मणा ईप्सितम् अनिराकरणात् प्रेरणा अनुमतिभ्यां च संप्रदानतां लभते। पदमंजरीकार इसी को स्पष्ट करते हैं। त्यागः दानम, त्यागस्य अंगम शेषभूतम। शेषभूतम मतलब कि तीन अंगों में से कर्ता और कर्म को छोड़कर बचा हुआ तीसरा अंग शेषभूतम, यानी कि कर्मणा गवादीना ईप्सितम। ईप्सितम मतलब कि आप्तुम इष्टम, गाय इत्यादि कर्म का जिससे संबंध जोड़ा जा रहा है, तत् संप्रदानताम लभते अनिराकरणात् प्रेरणात् एवमस्तु इति अनुमानाद्वा। और फिर एक एक का वो क्रम से उदाहरण भी दे देते हैं। देवेभ्यः सुमनसः ददाति, देवों को फूल चढ़ाता है, यहाँ अनिराकरण से संप्रदान हो गया। याचकाय भिक्षाम ददाति, याचकों को भिक्षा देता है, यहाँ प्रेरणा से संप्रदान हो गया। और उपाध्यायाय गाम ददाति, उपाध्याय को भेंट स्वरूप गाय देता है, यहाँ अनुमति से संप्रदान हो गया।
वैसे पदमंजरी के बारे में एक बात यहाँ बता देता हूँ। पदमंजरी के बहुत सारे संस्करणों में यहाँ प्रेरणात् ये शब्द छपा हुआ नहीं मिलता, ये उनका मुद्रण दोष है। मैंने मूल हस्तलिखित मैन्युस्क्रिप्ट्स देखे हैं, उनमें प्रेरणा ये शब्द दिखाई देता है। वैसे ये शब्द यहाँ आवश्यक भी है, लेकिन आजकल छपी हुई पुस्तकों में ये शब्द आपको नहीं मिलेगा। आगे चलते हैं। संप्रदान ये अन्वर्थ संज्ञा है और उससे यह बात स्पष्ट होती है कि इस सूत्र में दान क्रिया के विषय में बोला गया है। अब दान इसका मतलब क्या है, तो हमने वर्ग के शुरू में भी देखा था, थोड़ा सा विस्तार से देखते हैं। न्यासकार यहाँ स्पष्ट करते हैं, दानम ही नाम पूजानुग्रह काम्यया स्वकीय द्रव्य परित्यागः परस्वत्व आपत्ति। आपत्ति इसका मतलब है प्राप्त करना, इसलिए दान का अर्थ हो गया स्वकीय द्रव्य परित्यागः, यानी कि खुद की वस्तु का स्वामित्व छोड़कर परस्वत्व आपत्ति ही, किसी दूसरे का स्वामित्व मान्य करना। जैसे कि देवदत्त उपाध्याय को जब गाय भेंट स्वरूप देता है, तब वो गाय से खुद का हक छोड़कर उस पर उपाध्याय के स्वामित्व को स्वीकार कर लेता है। इस तरह से स्वकीय द्रव्य परित्याग के विषय में दा धातु का जहाँ प्रयोग हो जाए, वहीं इस सूत्र से संप्रदान संज्ञा भी होगी। अगर दा धातु के प्रयोग में स्वकीय वस्तु का परित्याग नहीं है, तो फिर वहाँ इस सूत्र से संप्रदान संज्ञा भी नहीं होती। जैसे कि अगर कोई देवदत्त किसी धोबी को धोने के लिए कपड़े दे देता है, तो ऐसी स्थिति में यहाँ दा इस धातु का प्रयोग हम जरूर कर सकते हैं, लेकिन यहाँ कपड़ों का दान नहीं हो रहा। धोने के बाद धोबी कपड़े देवदत्त को वापस करने वाला है, इसलिए यहाँ संप्रदान कारक लाना उचित नहीं होगा और देवदत्तः रजकाय वस्त्राणि ददाति ऐसा प्रयोग यहाँ नहीं हो पाएगा। तो फिर इस वाक्य को बोलते हुए रजक इस पदार्थ का कौन सा कारक होगा? तो अन्य किसी भी कारक से यहाँ रजक का निर्देश नहीं हो सकता, इसलिए यहाँ षष्ठी शेषे इस सूत्र से षष्ठी विभक्ति का प्रयोग करके रजकस्य वस्त्राणि ददाति ये प्रयोग यहाँ बन जाएगा।
सम्यक प्रदीयते यस्मै तत्संप्रदानम् इति अन्वर्थत्वात् संज्ञायाः ददाति कर्मणा यम अभिप्रैति सह संप्रदानम् इत्यर्थः। दान क्रिया का संबंध यहाँ होना चाहिए। एवमपि रजकस्य वस्त्रं ददाति, घ्नतः पृष्ठं ददाति, अत्र कस्मात् न भवति। वो स्पष्ट कर रहे हैं, धोबी को कपड़े देता है या फिर मारने वाले को पीठ देता है, मतलब कि दिखाता है। यहाँ प्रत्यक्ष रूप से दान कुछ नहीं हुआ, इसलिए यहाँ संप्रदान संज्ञा नहीं हुई। अत्र कस्मात् न भवति अदानत्वात्। किं पुनः दानम? दानं किंचित उद्दिश्य अपुनर्ग्रहणाय स्वद्रव्य त्यागः। खुद के किसी वस्तु का, द्रव्य मतलब कि वस्तु, उसका त्याग करना दान कहलाता है। रजके तु पुनर्ग्रहणात् दानाभावः। धोबी से कपड़े वापस लेता है तो यहाँ दान की बात ही नहीं आती। फिर ददाति शब्द का प्रयोग क्यों करते हैं? उपमानात् ददाति प्रयोगः। स्वस्वामित्व त्याग कर दान करने की क्रिया जैसे प्रतीत होती है, उसी तरह से ये क्रिया भी प्रतीत होती है, इसलिए यहाँ समानता के आधार पर ददाति शब्द का प्रयोग हो गया। लेकिन यहाँ असल में दान क्रिया है नहीं, तो संप्रदान कारक का प्रयोग नहीं हुआ, बल्कि शेष षष्ठी का प्रयोग हो गया। वो स्पष्ट करते हैं, कारक शेषत्वात् नटस्य शृणोति इतिवत् षष्ठी। आख्यातोपयोगे इस सूत्र में हमने नटस्य शृणोति ये उदाहरण देख लिया है। वहाँ जिस तरह से अपादान के अभाव में शेष षष्ठी हो गई, उसी तरह से यहाँ भी संप्रदान के अभाव में शेष षष्ठी हो जाएगी और रजकस्य वस्त्रम ददाति ये प्रयोग यहाँ बन जाएगा। अब यहाँ तक हमने ये जान लिया कि कर्मणा यमभिप्रैति स संप्रदानम, इस सूत्र में संप्रदान इसको अन्वर्थ संज्ञा मानकर कर्मणा इस शब्द का दान क्रिया का कर्म यह अर्थ हमने लगा लिया और फिर दान क्रिया के संदर्भ में हमने संप्रदान संज्ञा भी बता दी। अब यहाँ वार्तिककार एक नई बात बता रहे हैं। वो बोलते हैं क्रियाग्रहणम अपि कर्तव्यम।
इस बात को काशिकाकार ने और भी ठीक से स्पष्ट किया है, क्रियया यम अभिप्रैति स संप्रदानम। यानी कि सिर्फ़ दान क्रिया नहीं, बल्कि किसी भी क्रिया के द्वारा कर्ता जिससे खुद का संबंध जोड़ना चाहता है, उस पदार्थ की क्रिया के विषय में संप्रदान संज्ञा होती है। ये थोड़ा सा ठीक से समझ लेना। दान क्रिया का जब विषय था, तब वहाँ कर्ता कर्म से संबंध जोड़ रहा था। जब कर्ता यानी कि देवदत्त यज्ञदत्त को गाय दे रहा है, तब वो गाय का यज्ञदत्त से संबंध जोड़ रहा है, खुद का संबंध नहीं जोड़ रहा। लेकिन क्रियायम अभिप्रैति स संप्रदानम स्वार्थिक से कर्ता खुद का जिससे संबंध जोड़ रहा है, उसकी भी संप्रदान संज्ञा बताई गई है। इसके तीन उदाहरण काशिकाकार दे देते हैं। श्राद्धाय निगर्हते। कहीं कहीं निगलहते ये पाठ भी मिलता है। निगर्हते मतलब कि निंदा करता है, दोष लगाता है। कोई देवदत्त नास्तिक होने के कारण श्राद्ध इत्यादि कर्मों में विश्वास नहीं रखता और इसी कारण से वो कहीं हो रहे श्राद्ध की निंदा कर देता है। तो यहाँ निंदन क्रिया के द्वारा देवदत्त श्राद्ध से खुद का संबंध जोड़ रहा है, क्योंकि वो ये स्पष्ट कर रहा है कि उसका श्राद्ध पर विश्वास नहीं। तो यहाँ क्रिययायम अभिप्रैति ससंप्रदानम इस वार्तिक के बल पर श्राद्ध की संप्रदान संज्ञा हो गई, क्योंकि यहाँ देवदत्त खुद का श्राद्ध के साथ संबंध जोड़ रहा है और फिर चतुर्थी विभक्ति से श्राद्धाय निगर्हते यह प्रयोग बन गया। नी उपसर्ग के साथ गर्ह धातु अकर्मक माना गया है, इसलिए यहाँ श्राद्ध की कर्म संज्ञा हो ही नहीं पाती। दूसरा उदाहरण, युद्धाय सन्नह्यते। सन्नह्यते मतलब कि निश्चय करता है, तैयार होता है। यह भी अकर्मक धातु ही है। तो कर्ता निश्चय करने की क्रिया के द्वारा खुद का युद्ध से संबंध जोड़ना चाहता है, इसलिए यहाँ युद्ध की संप्रदान संज्ञा हो गई और युद्धाय सन्नह्यते यह प्रयोग बन गया। तीसरा उदाहरण, पत्ये शेते। एक पत्नी शयन क्रिया द्वारा पति से खुद का संबंध जोड़ना चाहती है, मतलब कि पति के साथ सोना चाहती है, पतिम अनुकूलयितुम शेते। तो यहाँ भी पति के साथ संबंध जोड़ना चाहती है, इसलिए पति की संप्रदान संज्ञा हो गई और पत्ये शेते यह प्रयोग बन गया।
ये तीन उदाहरण काशिकाकार ने दिए हैं। सिद्धांत कौमुदी में यही वार्तिक चतुर्थी संप्रदाने इस सूत्र में पढ़ाया गया है और वहां कौमुदीकार ने पत्ये शेते ये एक ही उदाहरण दे दिया है। वैसे इसके कई सारे उदाहरण हम दे सकते हैं। हिंदी में लिए इस शब्द का प्रयोग करके जिस क्रिया का हम निर्देश करते हैं वहां सामान्य तौर से इस वार्तिक के द्वारा संप्रदान संज्ञा हो सकती है। जैसे कि देवदत्त दोस्त के लिए पत्र लिख रहा है, इसको हम देवदत्तः मित्राय पत्रम लिखति ऐसा जरूर बोल सकते हैं। यहां भी लेखन क्रिया से देवदत्त खुद का मित्र के साथ संबंध जोड़ रहा है, इसलिए मित्र की संप्रदान संज्ञा हो गई। अब वैसे यहां एक सवाल पूछा जा सकता है कि लेखन क्रिया से देवदत्त खुद का पत्र के साथ भी संबंध जोड़ रहा है, तो फिर यहां पत्र की भी संप्रदान संज्ञा होगी क्या? तो इसका जवाब हमें पूर्व परत्व से मिल जाएगा। पत्र की संप्रदान संज्ञा होने पर भी कर्तुरीप्सिततमं कर्म इस परसूत्र से एक संज्ञाधिकार में होने के कारण संप्रदान संज्ञा का बाद होकर कर्म संज्ञा हो जाएगी। इसी तरह का दूसरा उदाहरण, माता पुत्र के लिए पकोड़े बनाती है, माता पुत्राय अपूपान पचति। यहां भी पचन क्रिया से माता पुत्र के साथ संबंध जोड़ती है, मतलब कि उसके लिए पचन क्रिया करती है, तो यहां भी संप्रदान कारक का प्रयोग हो गया। तीसरा उदाहरण, आचार्यः माणवकाय धर्मं ब्रूते, धर्मं शास्ति, धर्मं कथयति वगैरह वगैरह। आचार्य बच्चे के लिए धर्म का पाठ पढ़ाते हैं, यहां भी क्रियया यमभिप्रैति स सम्प्रदानम्, इसी से संप्रदान संज्ञा होती है। जैसा कि मैंने पहले बोला, संक्षेप में हिंदी भाषा में लिए इस शब्द का प्रयोग करके जहां कुछ निर्देश किया हुआ मिलता है, वहां सामान्य तौर से आप संप्रदान संज्ञा कर सकते हैं। तो अब ये सब पढ़ने के बाद काशिका और कौमुदी व्याख्यानों को देख लेते हैं। वैसे इन व्याख्यानों के लगभग सारे अंश हम अलग-अलग रूप से पढ़ चुके हैं, लेकिन एक बार क्रम से देखते हैं। काशिकाकार बोलते हैं, कर्मणा करणभूतेन कर्ता यमभिप्रैति तत्कारकं संप्रदान संज्ञं भवति, अन्वर्थ संज्ञा विज्ञानात् ददाति कर्मणा इति विज्ञायते।
दान क्रिया का जो कर्म, उससे कर्ता जिसका संबंध जोड़ता है, उसकी संप्रदान संज्ञा होती है। उपाध्यायाय गाम ददाति, माणवकाय भिक्षाम ददाति। ये दो उदाहरण काशिकाकार ने दिए हैं। हमने देवाय पुष्पाणि ददाति, ये तीसरा उदाहरण भी यहां जोड़ दिया। क्रियाग्रहणम अपि कर्तव्यम क्रियया यमभिप्रैति स सम्प्रदानम। क्रिया द्वारा कर्ता खुद का संबंध जिससे जोड़ना चाहता है उसकी भी संप्रदान संज्ञा होती है। श्राद्धाय निगर्हते, युद्धाय सन्नह्यते, पत्ये शेते। ये इस वार्तिक के तीन उदाहरण काशिकाकार ने दे दिए। संप्रदान प्रदेशाः चतुर्थी संप्रदाने इत्येवम् आदयः। संप्रदान संज्ञा चतुर्थी संप्रदाने इत्यादि सूत्रों में प्रयुक्त हुई दिखाई देती है। अब इसके आगे काशिकाकार ने एक और वार्तिक बताया है। कर्मणः करण संज्ञा वक्तव्या संप्रदानस्य च कर्म संज्ञा। वैसे ये वार्तिक थोड़ा अपूर्ण है, यहाँ यजेह इस शब्द को रखना जरूरी है। सिद्धांत कौमुदी में चतुर्थी संप्रदाने इस सूत्र में यह वार्तिक ठीक से बताया है। यजेः कर्मणः करण संज्ञा संप्रदानस्य च कर्म संज्ञा। इस वार्तिक का अर्थ यह है कि यज यानी कि यज्ञ करना, इस धातु के विषय में कर्म की करण संज्ञा होती है और संप्रदान की कर्म संज्ञा होती है। मतलब कि सामान्य तौर पर कर्तुरीप्सिततमं कर्म वगैरह सूत्रों से जिसको हम यज धातु का कर्म मानेंगे उसकी कर्ण संज्ञा होगी और जिसको हम यज धातु का संप्रदान मानेंगे उसकी कर्म संज्ञा होगी। अब यहां कैयट इस विषय में यह स्पष्ट करते हैं कि यह वार्तिक सिर्फ वैदिक वाक्यों के लिए ही है, लौकिक भाषा में इसका प्रयोग नहीं होता। भाष्यकार ने भी इसका एक ही उदाहरण जो दिया है वो वैदिक वाक्य ही है, पशुना रुद्रम यजते। इस वाक्य का अर्थ हो गया रुद्र के लिए पशु की यज्ञ में बलि चढ़ाता है या फिर उसका दान करता है। अगर यहां हमें ददाति इस शब्द का प्रयोग करना हो तो फिर रुद्राय पशुम ददाति, रुद्र के लिए पशु दान करता है, ऐसा प्रयोग बन जाएगा। यहां पशु ये दान क्रिया का कर्म हो गया और रुद्र ये संप्रदान हो गया।
लेकिन अब यहाँ यज इस धातु का प्रयोग करने पर इस वार्तिक से कर्म संज्ञक पशु को करणत्व प्राप्त हो गया और संप्रदान संज्ञक रुद्र को कर्मत्व प्राप्त हो गया। इसलिए पशुना रुद्रम यजते यह प्रयोग बन गया। जैसा कि मैंने बोला, यह वैदिक वाक्य है और वेदों में वैसे भी Ashtadhyayi के नियमों का उल्लंघन संभव है। यह पाणिनि महर्षि ने खुद व्यत्ययो बहुलम इस सूत्र से ही स्पष्ट किया है। इसीलिए इस वार्तिक को अलग से बोलने की कोई जरूरत नहीं। न्यासकार यही स्पष्ट करते हैं, कर्मणः कर्ण संज्ञा इत्यादि एतत् पशुना रुद्रम यजते इत्येतद् विषयमेव वेदितव्यम्, एतत् च व्यत्ययो बहुलम् इति सुब्व्यत्ययेन सिद्धमेव इति। व्यत्ययो बहुलम इस सूत्र से वैदिक वांग्मय के संदर्भ में Ashtadhyayi के नियमों का उल्लंघन वैसे भी सिद्ध है, इसलिए यहाँ अलग रूप से ये वार्तिक बनाने की जरूरत नहीं। यही न्यासकार का यहाँ आशय है। सिद्धांत कौमुदी को देखते हैं। वैसे तो हम इसको पहले ही देख चुके हैं। यह कौमुदीकार एक ही वाक्य में पूरे सूत्र का सार बता देते हैं। दानस्य कर्मणा यमभिप्रैति ससंप्रदान संज्ञः स्यात्। इस सूत्र के उदाहरण कौमुदीकार ने यहाँ नहीं दिए, लेकिन अगले सूत्र में चतुर्थी संप्रदाने इस सूत्र में ये उदाहरण हमें मिलते हैं। विप्राय गाम ददाति, यहाँ कर्मणा यमभिप्रैति ससंप्रदानम, इससे संप्रदान होने के बाद उस अनभिहित संप्रदान को दिखाने के लिए चतुर्थी संप्रदाने सूत्र से चतुर्थी विभक्ति हो गई। यही बात वो आगे स्पष्ट करते हैं, अनभिहिते इत्येव, अगर कृत या फिर तद्धित इत्यादि से संप्रदान अभिहित हो गया तो फिर उसको दिखाने के लिए यहां फिर से चतुर्थी नहीं होगी। इसीलिए उन्होंने आगे उदाहरण दे दिया, दानी यहां विप्रहा। यहां दा इस धातु से लगाया हुआ अनियर प्रत्यय कृत्यल्युटो बहुलम इस सूत्र से संप्रदान के अर्थ में लगाया गया है, यानी कि यहां संप्रदान कारक अनियर प्रत्यय से अभिहित अवश्य है, इसलिए यहां दान क्रिया के संप्रदान स्वरूप होते हुए भी दानीय इस शब्द को फिर से चतुर्थी का प्रत्यय नहीं लगाया गया। क्रिययायमभिप्रैति सोपि संप्रदान पत्ये शेते और यजेः कर्मणः कर्ण संज्ञा संप्रदानस्य च कर्म संज्ञा, पशुना रुद्रं यजते पशुं रुद्राय ददाति इत्यर्थः।
यह सब हम पढ़ चुके हैं। अंत में कर्मणा यमभिप्रैति स सम्प्रदानम् इस सूत्र के भाष्य के बारे में थोड़ा विशेष बता देता हूं। जैसा कि हमने पहले देखा, काशिकाकार ने यहां संप्रदान इस शब्द को अन्वर्थ संज्ञा मानकर दान क्रिया का अर्थ सम्यक प्रदीयते, यानी कि स्वकीय द्रव्य परित्याग यह किया है, और इसीलिए रजकस्य वस्त्रम ददाति, यहां दान क्रिया न होने से संप्रदान संज्ञा भी नहीं हो पाती। लेकिन भाष्यकार संप्रदान संज्ञा को अन्वर्थ संज्ञा नहीं मानते और इसीलिए भाष्य के मत में जहां स्वकीय द्रव्य परित्याग ना भी हो वहां भी इस सूत्र से संप्रदान संज्ञा अवश्य हो सकती है। प्रौढ़ मनोरमा में भट्टोजी दीक्षित इस विषय को स्पष्ट करते हुए बोलते हैं, दानम च अपुनर्ग्रहणाय स्वस्वत्व निवृत्तिपूर्वकं परस्वत्व उत्पादनम्। अत एव रजकस्य वस्त्रं ददाति इत्यादौ न भवति, तत्र हि ददाति भाक्तः, भाक्त यानी कि लक्षणा से बना हुआ। रजकस्य वस्त्रं ददाति, यहां सिर्फ लाक्षणिक तौर पर ददाति शब्द का प्रयोग हुआ है, वहां स्वस्वत्व निवृत्ति नहीं है। तत्र हि ददाति भाक्तः एतच्च वृत्तिकृन्मतम्। रजकस्य वस्त्रं ददाति इत्यादि वाक्यों में स्वस्वत्व निवृत्ति ना होने से संप्रदान कारक नहीं होगा, ये वृत्तिकार का यानी कि काशिकाकार का मत है। भाष्यमते तु न अन्वर्थतायाम आग्रहः, खंडिकोपाध्यायः शिष्याय चपेटां ददाति इति प्रयोगात्। भाष्यकार के मत में संप्रदान शब्द की अन्वर्थ संज्ञा होने का कोई आग्रह नहीं, यह प्रौढ़ मनोरमा में भट्टोजी दीक्षित बता रहे हैं। स्पष्ट रूप से भाष्य में हमें यह वाक्य नहीं मिलता, लेकिन भट्टोजी दीक्षित यह स्पष्ट कर रहे हैं। किस आधार पर स्पष्ट कर रहे हैं? क्योंकि भाष्यकार खंडिकोपाध्यायः शिष्याय चपेटां ददाति यह प्रयोग करते हैं। कहां करते हैं? इस सूत्र के भाष्य में नहीं, बल्कि Ashtadhyayi का सबसे पहला सूत्र वृद्धिरादैच उसके भाष्य में। उस भाष्य में भाष्यकार का एक वाक्य है, एवं दृश्यते लोके य उदात्ते कर्तव्ये अनुदात्तं करोति, खंडिकोपाध्यायः तस्मै चपेटां ददाति, अन्यत् त्वं करोषि इति। इस वाक्य का अर्थ यह है कि संस्कृत बोलते समय उदात्त स्वर की जगह जो भी शिष्य अनुदात्त स्वर का उच्चारण करता है उसको आचार्य एक चपेटा देते हैं। चपेटा मतलब हल्के से थप्पड़ लगाते हैं। अब यहां इस वाक्य में भाष्यकार ने तस्मै चपेटां ददाति यह प्रयोग किया है। तस्मै यहां भाष्यकार ने चतुर्थी का प्रयोग क्यों किया? क्योंकि संप्रदान संज्ञा हो गई, इसलिए चतुर्थी संप्रदाने सूत्र से चतुर्थी का प्रयोग हो गया। और यहां थप्पड़ लगाने के विषय में कोई स्व स्वामित्व त्याग वगैरह नहीं हो रहा, फिर भी यहां भाष्यकार अवश्य ही संप्रदान संज्ञा कर रहे हैं। इसी उदाहरण को सामने रखकर प्रौढ़ मनोरमाकार ये निर्णय बता रहे हैं, भाष्यमते तु न अन्वर्थायाम आग्रहः। इसी के आधार पर रजकाय वस्त्रम ददाति यह प्रयोग अवश्य ही उचित है, ऐसा कौंड भट्ट भी वैयाकरण भूषण सार में स्पष्ट करते हैं। तो फिर रजकस्य वस्त्रम ददाति यह प्रयोग शुद्ध है क्या? तो हाँ, यह प्रयोग भी अवश्य शुद्ध है। अगर संप्रदान की विवक्षा ही ना हो, यानी कि वस्त्र से रजक का संबंध जोड़ने की इच्छा ही ना हो, तो फिर शेष विवक्षा से षष्ठी विभक्ति लाकर रजकस्य वस्त्रम ददाति इसका भी साधुत्व अवश्य बन जाएगा। यही प्रौढ़ मनोरमाकार बोल रहे हैं, रजकस्य वस्त्रम ददाति इति तु शेषत्व विवक्षायाम बोध्यम। भाष्यकार ने इस सूत्र के संदर्भ में कही हुई एक और बात बताकर आज का पाठ खत्म करते हैं। कर्मणा यमभिप्रैति स सम्प्रदानम्, इस सूत्र में होने वाले कर्म इस शब्द का काशिका और कौमुदी दोनों ने ही दान क्रिया का कर्म ऐसा अर्थ बताया है, और फिर दान क्रिया से भिन्न जो भी क्रिया हो उसके विषय में क्रिययायम अभिप्रैति स सम्प्रदानम ये वार्तिक भी वहां जोड़ दिया है। लेकिन भाष्यकार का चिंतन यहां थोड़ा अलग है। यहां भाष्यकार बोलते हैं क्रियाम ही नाम लोके कर्म इति उपचरन्ति, काम क्रियाम करिष्यसि किम कर्म करिष्यसि इति।
लोक में कर्म इस शब्द को क्रिया के निर्देश के लिए भी प्रयुक्त किया जाता है, जैसे कि क्या कर्म करोगे, मतलब कि क्या क्रिया करोगे। तो इस तरह से कर्मणा यमभिप्रैति इस सूत्र में होने वाले कर्मणा इस शब्द से ही क्रियायम अभिप्रैति यह आशय भी स्पष्ट हो ही जाएगा। तो फिर क्रियायम अभिप्रैति इस वार्तिक को पुनः अलग से बोलने की कोई जरूरत नहीं। वैसे तो ये मैंने बहुत ही सरल करके बताया, इस विषय में और भी शास्त्र चर्चा विस्तार से भाष्य में की है, लेकिन उसके अध्ययन की इस समय जरूरत नहीं। जिनको इस विषय में अधिक पढ़ना है वो भाष्य या फिर प्रदीपोद्योत में देख सकते हैं। वैसे भी काशिका और कौमुदी दोनों ने कर्म इस शब्द को दान क्रिया का कर्म इस स्वरूप में मानकर क्रियायम अभिप्रैति यह अलग वार्तिक अवश्य ही पढ़ाया है, तो उसी को हम भी जरूर मान सकते हैं। इस तरह से यहाँ कर्मणा यम अभिप्रैति स सम्प्रदानम् इस सूत्र का विवेचन समाप्त हो गया।